Hello friends, welcome to government job genuine notification channel. So आज हम बात करेंगे clat एग्ज़ाम के बारे में। clat एग्ज़ाम क्या है इसके बारे में हम पूरी जानकारी इस video में जानेंगे। जैसे कि clat का फुल फॉर्म क्या होता है, इसके लिए रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, age limit क्या रहेगी, exam pattern क्या रहेगा, syllabus क्या है एंड पार्टिसिपेटिंग यूनिवर्सिटीज़ मीन्स इसमें कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो पार्टिसिपेट कर रही हैं। स्पेशली 2021 में जो clat एग्जाम होने वाला है उसके बारे में हम पूरी जानकारी लेंगे, उसका syllabus pattern and application starting date, last date, ये पूरी जानकारी हम इस video में लेंगे। और साथ ही clat एग्जाम किसको देना चाहिए ये भी हम जानेंगे। सो अगर आप clat के बारे में जानकारी चाहते हैं डिटेल में, video को एंड तक पूरा देखिएगा। video स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप channel पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं प्लीज़ channel को subscribe कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। बेल आइकन को प्रेस करने से आपको notification टाइम से मिलेगा जब भी मैं कोई न्यू video अपलोड करूंगी। चलिए video स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे clat का फुल फॉर्म क्या होता है। clat का फुल फॉर्म होता है common law admission test. clat एक नेशनल लेवल का एंट्रेंस एग्जाम है, यह हर साल होता है। अब हम बात करेंगे कि ये जो एग्जाम है किसको देना चाहिए। तो जो कैंडिडेट लॉ कोर्सेज में एडमिशन चाहते हैं वो एग्जाम दे सकते हैं। ये जो एग्जाम है वो consortium of the national law universities के द्वारा किया जाता है। इसको क्लियर करने के बाद आपको नेशनल लॉ यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन मिलता है। अब ये यूनिवर्सिटीज़ कौन-कौन सी हैं, 2021 में जो, अ, यूनिवर्सिटीज़ हैं जो पार्टिसिपेट कर रही हैं, इसके बारे में हम आगे video में जानेंगे। अभी हम 2021 में रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं, तो इंपॉर्टेंट डेट्स हम जान लेते हैं। एप्लीकेशन स्टार्टिंग डेट है 1 जनवरी 2021, यानी 1 जनवरी से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं। इसकी लास्ट डेट रहेगी 31 मार्च 2021, मींस 1 जनवरी से लेकर के 31 मार्च 2021 तक आप इसमें रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। एंड ये जो डेट है, मैं इस video में आपको clat 2021 के बारे में जो भी आपको डिटेल दे रही हूँ, जानकारी दे रही हूँ, वो under graduate programs, UG programs के बारे में दे रही हूँ। It means यहाँ पर जो भी अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स के लिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं, 1 जनवरी से लेकर के 31 मार्च तक चलेंगे। ओके, एंड इसकी जो एग्जामिनेशन डेट है वो है 9 मई 2021। अगर आप मास्टर करना चाहते हैं, पीजी करना चाहते हैं, तो उसके लिए मैं एक सेपरेट video अपलोड करूंगी, उसके बारे में आपको जानकारी डिटेल में दूंगी। यहाँ पर मैं जो syllabus वगैरह जो भी आपको जानकारी दूंगी वो ug प्रोग्राम्स के बारे में देने वाली हूँ। ओके, सो अब हम जानते हैं कोर्सेज के बारे में। clat एग्जाम क्लियर करने के बाद आप कौन-कौन से कोर्सेज हैं जिनमें आप एडमिशन ले सकते हैं, तो इसके द्वारा आप UG and PG, under graduate and post graduate courses में एडमिशन लेते हैं। यहाँ पर अगर हम यूजी कोर्सेज देखें तो इसमें B A L L B means bachelor of art L L B, B S C L L B bachelor of science L L B, B com L L B bachelor of commerce L L B, BBA LLB, Bachelor of Business Administration LLB, BSW LLB and LLM Master of Law. So ये CLAT एग्जाम क्लियर करने के बाद आपको टॉप जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उसमें आपको एडमिशन मिलता है। अब हम बात करेंगे age limit की। तो clat 2021 में जो यूजी प्रोग्राम्स हैं, मींस अंडर ग्रेजुएट के लिए जो रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं और उसमें आप एडमिशन चाहते हैं, तो यहाँ पर किसी भी तरह की कोई भी अपर age limit नहीं है, ठीक है। अब हम बात करते हैं क्वालिफिकेशन की। अगर आप CLAT एग्जाम क्लियर करने के बाद यूजी प्रोग्राम्स में एडमिशन चाहते हैं तो आपके लिए जो रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन है वो है 12th पास किसी भी स्ट्रीम से, मीन्स आपने आर्ट साइड से किया है तो आप बी एल एल बी करेंगे, बी एस सी यानी साइंस से किया है तो बी एस सी एल एल बी और कॉमर्स से किया है तो बी कॉम एल एल बी के लिए। सो आपने किसी भी स्ट्रीम से आपने 12th कंप्लीट कर लिया है तब आप CLAT एग्जाम के लिए एलिजिबल रहते हैं, इसके यूजी प्रोग्राम्स में आप अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर परसेंटेज रिक्वायर्ड रहती है। अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं या फिर ओबीसी, पीडब्ल्यूडी, एनआरआई, पीआईओ या ओसीआई से अगर आप बिलोंग करते हैं तब आपके लिए 12th में मिनिमम रिक्वायर्ड परसेंटेज 45 रहती है। और अगर आप एससी एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तब आपके लिए 12th में मिनिमम परसेंटेज 40% रिक्वायर्ड है। सो आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उसके अकॉर्डिंगली आप देख लेंगे कि आप CLAT एग्जाम के लिए एलिजिबल हैं या नहीं। इसके बाद हम बात करेंगे कि क्या जो अभी 12th कंप्लीट नहीं हुए हैं, 12th में आप पढ़ रहे हैं, रिजल्ट आपका नहीं आया, एग्जाम नहीं हुए, तो क्या आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो candidate who are appearing in the qualifying examination March April 2021 are also eligible to appear in CLAT 2021. So अगर आप 12th में अभी पढ़ रहे हैं, आपके एग्जाम नहीं हुए हैं, रिजल्ट नहीं आया है, तब भी आप ये जो CLAT एग्जाम के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, आप इसमें बैठ सकते हैं। लेकिन जब आपका एडमिशन होता है उस टाइम तक आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए, ठीक है। सो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकेंगे, रजिस्टर आप कर सकते हैं, 31 मार्च तक आप इसमें रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे exam pattern एंड syllabus की। CLAT एग्जाम का syllabus क्या रहता है फॉर यूजी प्रोग्राम्स। तो इसमें, अ, 5 सब्जेक्ट्स होते हैं, 5 टॉपिक्स होते हैं जिनसे क्वेश्चंस किए जाते हैं, जिसमें है English language, current affairs and GK, legal reasoning, logical reasoning and quantitative techniques. So ये 5 टॉपिक्स हैं, 5 सब्जेक्ट्स हैं जिनसे क्वेश्चंस किए जाते हैं। टोटल अगर हम क्वेश्चंस देखें 150 क्वेश्चंस आएंगे आपके 2021 में, सभी का टोटल 150 रहेगा क्वेश्चंस। एक क्वेश्चन एक मार्क्स का, मींस वन क्वेश्चन वन मार्क्स का रहेगा, 150 मार्क्स के 150 क्वेश्चंस। टाइमिंग आपको 2 आवर्स की, 2 घंटे की टाइमिंग दी जाएगी। अब हम बात करेंगे कि नेगेटिव मार्किंग रहती है या नहीं। तो CLAT का एग्जाम यूजी प्रोग्राम्स के लिए आप एग्जाम देंगे, उसमें माइनस मार्किंग रहती है 0.25 से आपका माइनस एक आंसर गलत होने पर माइनस होता है, इसलिए आपको आंसर केयरफुली देना होगा। ओके, अब हम बात करेंगे पार्टिसिपेटिंग यूनिवर्सिटीज, कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज हैं जिसमें अगर आप ये एग्जाम क्लियर करते हैं तो आप एडमिशन ले सकते हैं।
तो इसमें जो यूनिवर्सिटीज़ के नेम है वो है N L S I U means National Law School of India University Bengaluru, National Academy of Legal Studies and Research Hyderabad, National Law Institute University Bhopal, West Bengal National University Judicial Science Kolkata,
National Law University Jodhpur, H N L U Hridayotpala National University Raipur and Rajiv Gandhi National Law University Punjab. इसके अलावा C N L U Patna, J N L U Gandhinagar and Ram Manohar Lohia National Law University Lucknow, National University of Study and Research in Law Ranchi, National Law University Odisha, Damodar National Law University Visakhapatnam, Tamil Nadu National Law University and साथ ही Maharashtra National Law University Aurangabad, Himachal Pradesh National Law University Shimla and इसके अलावा भी कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं जैसे कि M N L U Mumbai, Maharashtra National Law University Mumbai, Nagpur, Jabalpur D N L U Jabalpur and D V R A N L U Haryana. So ये यूनिवर्सिटीज़ हैं जो clat 2021 में पार्टिसिपेट कर रही हैं। सो, अगर आप clat 2021 देना चाहते हैं, आपने 12th कंप्लीट कर लिया या फिर आपका अभी एग्जाम नहीं हुए हैं, तब भी आप इसको रजिस्टर कर सकते हैं। इसमें अगर आप ये जो कोर्सेज हैं, लॉ कोर्सेज हैं, उसमें अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तब आपको इन यूनिवर्सिटीज़ में से किसी में एडमिशन मिल सकता है। इसके अलावा आप रजिस्ट्रेशन कहाँ से करेंगे? ऑफिशियल साइट पर जाकर के करेंगे। Consortium of N L U S dot A C dot in जो ऑफिशियल साइट है वहाँ पर आप जाएंगे, वहाँ से आप कर सकेंगे। और भी ज़्यादा डिटेल के लिए आप वहाँ पर जाकर के पूरी जानकारी ले सकते हैं। So friends, CLAT exam UG programs के लिए जो clat exam 2021 हो रहा है उसके लिए डेट एंड क्या रिक्वायरमेंट है पूरी पूरी मैंने आपको इस video में जानकारी दी है। या फिर आप इन फ्यूचर आप अगर लॉ प्रोग्राम्स करना चाहते हैं, कोर्सेज में एडमिशन चाहते हैं, तब आपको एंट्रेंस एग्जाम कौन सा देना होगा, ये सारी जानकारी मैंने आपको इस video में दी है। I hope आपको ये video helpful रहा। अगर हेल्पफुल रहा है तो लाइक, शेयर एंड subscribe जरूर कीजिएगा। Thank.